नमस्कार, मैं हूं सौरभ शर्मा और आज Kurukshetra की शुरुआत इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ हम करते हैं। दस दिन से देश भर में jain समाज के लाखों लोग जो प्रदर्शन कर रहे थे, उनकी बातें मान ली गई हैं। jain समाज के आगे केंद्र और राज्य सरकार झुक गई है। jharkhand की सरकार ने भी उन बातों को मान लिया है। सम्मेद शिखर जी को लेकर जो भी मांगे थी, जैन समुदाय के सबसे पवित्र तीर्थ को लेकर जो उनकी मांगे थी, वो मान ली गई हैं। आपको बता दें, jain समाज के लोग अपने सब सबसे पवित्र तीर्थ स्थल की लड़ाई लड़ रहे थे और आखिरकार केंद्र सरकार को भी वो मांगे माननी पड़ी और निर्देश जारी किया गया है राज्य सरकार को कि धार्मिक स्थल सम्मेद शिखर जी की पवित्रता किसी भी सूरत में भंग नहीं होनी चाहिए। और वो आदेश इस वक्त मेरे हाथ में भी है। आपको बता दें, केंद्र सरकार ने यह स्पष्ट आदेश जारी किया है jharkhand की सरकार को, जिसमें साफ-साफ लिखा गया है कि पूरे सम्मेद शिखर जी के इलाके के अंदर शराब की बिक्री नहीं होगी। किसी भी सूरत में पूरे पारसनाथ पर्वत क्षेत्र पर शराब, ड्रग्स और अन्य नशीले पदार्थों की बिक्री करना पूरी तरीके से प्रतिबंधित होगा। यह प्रमुख मांग थी jain समाज की। और इसके अलावा आपको बता दें, तेज संगीत बजाना, लाउडस्पीकर का इस्तेमाल करना, यह भी पूरी तरीके से प्रतिबंधित रहेगा। सम्मेद शिखर जी स्थल में नशीले पदार्थ नहीं बेचे जा सकते। इसके अलावा मांस, मदिरा का कोई इस्तेमाल वहां नहीं होगा। तेज आवाज में संगीत नहीं बजाया जा सकता, लाउडस्पीकर का उपयोग नहीं किया जा सकता। आपको बता दें, साथ-साथ यह भी लिखा है कि धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व के जितने पवित्र स्थल हैं, पवित्र स्मारक हैं, झीलें, चट्टाने, गुफाएं, मंदिर हैं, इन सब इलाकों की प्राकृतिक शांति को भंग करने पर भी पूर्णतः रोक लगानी पड़ेगी। यह निर्देश जारी किया गया है राज्य की सरकार को। पालतू जानवरों के साथ वहां जाने पर पूरी तरीके से बैन होगा। इसके अलावा एक और मांग जो थी जैन समुदाय की कि लोग वहां आएंगे, पिकनिक स्पॉट बन जाएगा और इससे वहां की पवित्रता को नुकसान पहुंचेगा, उसका भी निर्देश केंद्र ने जारी किया है और यह कहा है कि पारसनाथ पर्वत क्षेत्र पर कैंपिंग और ट्रैकिंग आदि की अनुमति नहीं होगी। तो यानी वहां कोई ऐसी पिकनिक नहीं मनाई जाएगी, कोई पिकनिक स्पॉट जो है उसको ना समझे, वो एक तीर्थ स्थल है, जैन समुदाय का सबसे पवित्र तीर्थ स्थल है। आप सोचें, हमारे जैन भाई जो हैं, भाई बहनें, उनकी जो मान्यताएं हैं, चौबीस तीर्थंकर जिनको वो पूजते हैं, मानते हैं, उनमें से बीस को वहां मोक्ष प्राप्त हुआ, ऐसी धारणा है। उस पवित्र स्थल को लेकर के भारत सरकार के पर्यावरण, वन और जलवायु मंत्रालय ने यह आदेश जारी किया है और यह राज्य सरकार को जारी किया गया है। जैसा मैंने आपको बताया, सभी प्रकार के नशीले पदार्थों पर की बिक्री पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाया जाएगा। इसके अलावा कोई वहां तेज संगीत नहीं बज सकता, कोई कोई लाउडस्पीकर नहीं बज सकता, शांति भंग नहीं हो सकती, पालतू जानवर नहीं ले जाए जा सकते, कैंपिंग ट्रैकिंग आदि नहीं की जा सकती, मांसाहार का उपयोग भी वहां पर नहीं हो सकता। इसके अलावा इसके आप दूसरे पन्ने पर आइए तो यहां जैन समुदाय की जो दो और बड़ी मांगें थी उनका जिक्र भी यहां पर किया गया है और शायद इससे काफी संतोष जैन समुदाय को मिलेगा। इसमें साफ साफ लिखा गया है कि जो 2019 की अधिसूचना थी जिसके मुताबिक केंद्र सरकार ने इस पूरे पर्वतीय इलाके को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया था और दरअसल ये राज्य सरकार की सिफारिश पर किया गया था केंद्र के द्वारा 2019 में, उसके खंड तीन के सारे प्रावधानों पर तत्काल रूप से रोक लगा दी है केंद्र की सरकार ने। और यह स्पष्ट मांग थी जैन समुदाय की, जिसको अक्षरशः मानते हुए खंड तीन के उस अधिसूचना के सभी प्रावधानों पर पूरी तरीके से रोक लगा दी। इसका मतलब यह है कि इसके अंतर्गत आने वाली सभी पर्यटन और इको टूरिज्म की गतिविधियां बंद हो जाएंगी। जैन समुदाय की जो बहुत बड़ी आशंका थी कि ये इको टूरिज्म स्पॉट बन जाएगा तो लोग यहां पर आएंगे, यहां पर पिकनिक मनाएंगे, यहां पर अलग अलग तरीकों से पर्यटक स्थल की जो गतिविधियां होती हैं वो होंगी, यहां दुकानें बन जाएंगी और इसके अलावा यहां की शांति भंग होगी, पवित्रता भंग होगी। तो साफ कह दिया गया है इस चिट्ठी के अंदर कि इस खंड के अंदर आने वाली जितनी भी टूरिज्म की और पर्यटन की गतिविधियां थी वो सभी पूरी तरीके से निषेध हैं, पूरी तरीके से बंद की जाएंगी। और आखिरी पैराग्राफ में एक और महत्वपूर्ण निर्देश राज्य सरकार को, jharkhand की सरकार को, केंद्र की सरकार ने दिया है, वो ये है कि एक निगरानी समिति बनाई जाएगी। एक निगरानी समिति बनाकर के सुनिश्चित किया जाएगा कि इस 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 निर्देश के जितने प्रावधान हैं वो सभी उनका पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है। और उसमें दो सदस्य जो कि परमानेंट सदस्य होंगे वो जैन समाज से आएंगे। जैन समाज के दो सदस्यों को परमानेंट सदस्य की हैसियत से इस निगरानी समिति में जगह देनी होगी राज्य सरकार को, और एक सदस्य जनजातीय समुदाय का होगा। तो अब आप साफ साफ कह सकते हैं कि जैन समुदाय की ये जीत हुई है और आपने इससे पहले कभी नहीं देखा भारत के इतिहास में कि शांतिपूर्ण जैन समुदाय को किसी भी बात को लेकर के अपनी बात को मनवाने के लिए इस तरह सड़कों पर उतरना पड़ा हो, आक्रोश व्यक्त करना पड़ा हो। लेकिन इस बार हुआ क्योंकि मामला उनकी आस्थाओं से, भावनाओं से, धर्म से जुड़ा हुआ था और आखिरकार उसको लेकर के सजगता दिखाई है केंद्र की सरकार ने और जो भी कुछ किया जाना उचित था वो किया गया। अब हमारे साथ मेहमान जुड़े हुए हैं, अब ये चर्चा इस पर होगी कि क्या जो कुछ अभी तक किया गया सरकार की तर, तरफ से वो काफी है या इसके आगे भी कुछ और मांग है। मैं स्वागत करना चाहता हूं हमारे मेहमानों का। संजय जैन जी हमारे साथ हैं, प्रेसिडेंट हैं विश्व जैन संगठन के। संजय जी का स्वागत है। अनामिका अंबर जी हमारे साथ हैं, कवि हैं, लेखक हैं, एक्टिविस्ट हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मेरे बगल में योग भूषण जी महाराज जी हैं। महाराज जी स्वागत है आपका। हमारे साथ दो माननीय सांसद इस वक्त जुड़ रहे हैं। महुआ मांझी जी राज्यसभा की सांसद हैं jharkhand मुक्ति मोर्चा से। महुआ जी स्वागत है आपका भी। और चंद्र प्रकाश चौधरी जी हमारे साथ हैं, लोकसभा के सांसद हैं गिरिडीह के आजसू से। चंद्र प्रकाश जी आपका बहुत स्वागत है। वरिष्ठ पत्रकार प्रदीप सिंह जी भी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। तो सबसे पहले अनामिक अनामिका जी आपसे हम पूछना चाहते हैं, क्योंकि आपको हमने बड़ा वोकल देखा इस मुद्दे पर। वैसे तो पूरा समाज ही अपनी भावनाएं व्यक्त कर रहा था, अब जो ये आदेश पारित किया, आदेश दिया गया है, निर्देश दिया गया है राज्य की सरकार को, इससे समाधान होता है जैन समुदाय की सभी आकांक्षा आशंकाओं का?
सबसे पहले तो सौरभ जी बहुत धन्यवाद मैं करना चाहूंगी IndiaTV का आ, सकल जैन समाज की ओर से कि आ, बिल्कुल सही समय पे आज तो बल्कि मैंने एक बात और भी कही है कि हम अभिभूत हैं कि अनुज जैनत्व पर जब संकट आया है तो अग्रज हिंदुत्व तो एक होकर के उस संकट को के निवारण में लग पड़ा है। आ, मंच पर योग भूषण महाराज जी उपस्थित हैं, मैं इच्छामि करती हूँ और सभी को यथाउचित मेरा अभिवादन पहुंचे। और मैं आज इन पंक्तियों से प्रारंभ करना चाहती हूँ कि नीति नियम और नैतिकता का मर्म सियासत में होता, नीति नियम और नैतिकता का मर्म सियासत में होता, राम सरीखा राजा हो तो धर्म सियासत में होता, कि राम सरीखा राजा हो तो धर्म सियासत में होता। और साथ अगर वो अपने तो ताईद बड़ी हो जाती है, मन को आंखें मिल जाएं तो दीद बड़ी हो जाती है, एक हार से मन का तारा अंबर बुझने लगता है, एक जीत से मन की हर उम्मीद बड़ी हो जाती है। निसंदेह jain तत्व की धुरी, जैनत्व की धुरी हमारी आस्था का केंद्र, हमारा शिखर तीर्थ, हमारा सम्मेद शिखर, जो हर jain के लिए जैनिज्म का पर्याय है। हमारी, हमें जब होश आता है तो हमें ये रहता है कि एक बार जीवन में वंदना जरूर हो, क्योंकि एक बार की वंदना से पशु नरक गति का बंध खत्म हो जाता है। जितने भी लोग jain धर्म को मानते हैं वो शिखर जी की यात्रा करने में विश्वास रखते हैं।
जी।
और मैंने जैसे कि कहा है कि एक उम्मीद से हर मन की जीत बड़ी हो जाती है। और जिस उम्मीद के लिए संजय जी ने अनशन रखा, जिस बात के लिए हमारे एक मुनिवर को अपने प्राण तज तज देने पड़े, जिस बात के लिए योग भूषण जी महाराज जी लड़ रहे हैं, जिस बात के लिए IndiaTV ने खुद मुहिम उठाई है, जिस बात के लिए सैकड़ों लोग रोड पर उतरे उतरे हुए हैं, लाखों लोग रोड पर उतरे हुए हैं, और जिस बात के लिए, उस बात के लिए एकमात्र आश्वासन भी बहुत बड़ी बात है, सरकार का उठाया हुआ एक कदम भी बहुत बड़ी बात है। और इस समय हम धन्यवाद के क्रम में हैं। और मैंने पहले भी कहा था सौरभ जी कि जब भगवान श्री राम को उनका धाम मिलना था, उनका धाम मिला और पार्श की गलियों से, सकरी गलियों से भगवान विश्वनाथ स्वतंत्र हुए, भगवान महाकालेश्वर की गरिमा के अनुरूप उनके मंदिर का निर्माण करवाया गया।
जी।
ऐसे में आस्थावान सरकार से हम उम्मीद लगा करके ये बात बार-बार कह रहे थे और हमें इस बात की उम्मीद थी। उम्मीद दोनों तरह से थी। एक तो इस बात की भी उम्मीद थी कि ये आस्थावान सरकार है तो हमारी इस बात को जरूर वो तवज्जो देगी और हमें कहीं ना कहीं जाकर के इंसाफ मिलेगा और हमारा अधिकार हमें मिलेगा।
देखिए, ऐसा लग तो रहा है कि केंद्र सरकार ने जो है ये ये जो आपकी बातें हैं संवेदनशीलता के साथ सुनी है।
और jain
मैं एक बार योग गुरु जी से पूछना चाहता हूं, महाराज जी, आ, ये जब ये खबर आई मैंने आपके साथ पहले शेयर की, आ, उसके बाद आपने भी अभी तक सब कुछ सबसे जानकारी ली होगी, तो इससे निवारण हो जाता है सारे प्रश्नों का या अभी कुछ बाकी है?
जी।
देखिएगा, बहुत बहुत धन्यवाद IndiaTV का जो स्वागत अभिभाषण कर रही है इस अध्यादेश का जो केंद्र सरकार ने आज जारी किया है कि जो jain समाज की जो मांगे हैं उनको हम स्वीकार करते हैं, लेकिन एक प्रमुख मांग जो jain समाज की है, jain धर्म के जो प्रमुख तीर्थ सम्मेद शिखर के संदर्भ में, वो ये है कि सम्मेद शिखर को धार्मिक तीर्थ क्षेत्र घोषित किया जाए, जो अभी तक घोषणा नहीं हुई है।
बिल्कुल।
हम सबकी मांग यथावत वही है। कुछ चीज़ें स्वीकार कर ली गई हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में मेन चीज़ जो है, महत्वपूर्ण जो चीज़ है, वो यही है कि सम्मेद शिखर सिद्ध क्षेत्र को jain तीर्थ क्षेत्र या धार्मिक तीर्थ क्षेत्र की घोषणा जो है केंद्र सरकार को शीघ्रता से करना चाहिए। और साथ ही साथ केंद्र सरकार ने जो आज पत्र भेजा है और जो भी अध्यादेश जारी किया है उसको राज्य सरकार अक्षरशः अनुपालन करे, हमें उम्मीद करते हैं।
जी बिल्कुल, ये वैसे तो एक जो पर्यावरण मंत्रालय वहां से एक ये कार्यालय की एक ज्ञापन निकाला गया है और इसमें निर्देश जारी किया गया है, ऐसा कोई अधिसूचना जैसा तो ये नहीं है, लेकिन चूंकि खास तौर पर केंद्र के हाथ में जो था वो तो इसमें किया है कि आप राज्य सरकार को निर्देशित कर सकते हैं, वो किया गया है। और जो राज्य केंद्र सरकार के द्वारा जो गजट में नोटिफिकेशन निकाली गई थी उसके एक प्रावधान को पूरी तरह निरस्त कर दिया गया, जो जिसमें पर्यटन की सारी बातें थी लिखी हुई, वो जो आपकी मांग में भी था। तो ये दोनों बातें केंद्र की तरफ से इसमें की गई हैं। हमारे साथ एक और धर्मगुरु जुड़ रहे हैं, नए पद्मसागर जी महाराज जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं और आपने देखा होगा इस पूरे आंदोलन की पूरी वो निगरानी भी कर रहे हैं और अपने समाज की मांगे जो हैं बड़ी प्रमुखता के साथ, धैर्य के साथ उन्होंने रखी हैं हम सबके सामने। महाराज, आपका बहुत स्वागत करता हूं मैं और आपके चेहरे की ये छोटी थोड़ी सी मुस्कुराहट मुझे बता रही है कि आ, शायद ये पहला कदम उठ गया है सारी शंकाओं के निवारण की तरफ।
बहुत आशीर्वाद। जी बिल्कुल खुशी है, बहुत आनंद है और मुझे विश्वास था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ये तीर्थों के साथ अवश्य और पवित्र न्याय जरूर करेगी। और आज जो पहला कदम शुरू हुआ है वो अद्भुत और अवि-, अविस्मरणीय है। पूरे समाज के अंदर आनंद और खुशियों की लहर दौड़ चुकी है। सारे समाज के अंदर आनंद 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 फैल चुका है। और जिस तरह से तीर्थ की पवित्रता बरकरार रहनी चाहिए उसके लिए केंद्र सरकार ने, भूपेंद्र जी ने बहुत अद्भुत कदम उठाया है, उसकी हम बहुत बहुत सराहना करते हैं।
लेकिन महाराज जी, हम लोग ये बात कर रहे थे पहले भी कि इस बार पहली बार देखा कि jain समुदाय को अपना रोष व्यक्त करना पड़ा, ऐसा कभी नहीं हुआ था। आज भी बहुत लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि आखिर इतना शांतिप्रिय समुदाय जिसने हमेशा सिर्फ दिया देश को, समाज को, आखिर वो इतना आज आंदोलित क्यों हो गया था?
इसका कारण स्पष्ट है, jain हमेशा पूरे भारत की 140 करोड़ प्रजा के बारे में सोचते हैं, क्योंकि ये तीर्थ ये भारत की अस्मिता है। ये तीर्थ नहीं बचेंगे तो भारत भी नहीं बचेगा। और ये तीर्थों के कारण भाईचारे की भावना, अहिंसा और करुणा की भावना, दान और उदारता की भावना इन तीर्थों के कारण बची है। तीर्थों में जब व्यक्ति जाता है तो निष्पाप बनने के लिए जाता है, कर्मों से मुक्त बनने के लिए जाता है, कठोर तपस्याएं करने जाता है, आत्म साधना करने जाता है और मोक्ष में परमात्मा स्वरूप प्राप्त करने के लिए जाता है। और वैसे तीर्थों को पर्यटन स्थल घोषित करके वहां पर अपवित्र कार्य हो, वहां पर किसी भी प्रकार की बड़ी हिंसाएं हो, शराब आदि का सेवन हो, तो वो आत्मा पतन के मार्ग में जाती है, रौरव नरक में जाती है। तो कोई भी भारतीय या विदेश का व्यक्ति ये महान तीर्थों पर आकर के नरकगामी ना बने और ये तीर्थ सभी के लिए तारने वाला बने। सभी धर्म सभी जाति के लोग ये पवित्र तीर्थ पर आकर के ये पवित्र परंपरा के आधार पर परम सुख को, मोक्ष सुख को, साल्वेशन को प्राप्त करे। ये तीर्थ की आशातना जब शुरू हुई, इसलिए जैनों के अंदर भयानक रोष था और रोष से भी ज्यादा भयानक दर्द था। लेकिन मुझे बहुत खुशी है केंद्र सरकार ने बहुत अच्छा कदम उठा करके इसका पवित्र निराकरण करने का शुभारंभ कर दिया है, उसकी हमें अपार खुशी है।
मुझे तो आपकी बात सुनकर ही जो है इतना संतोष हो रहा है, क्योंकि आपने जैसी अपनी बात कही तो इसमें केवल jain समुदाय का कोई अपना स्वार्थ था ऐसा नहीं लग रहा, बल्कि आपने कहा कि आप तो चाहते हैं किसी और समुदाय का व्यक्ति वहां जाए, वो भी कोई पाप अपने सर ना ले ले, उसको भी पाप से बचाने के लिए हम चाहते थे कि ये सारे काम किए जाएं वहां पर। वो उसकी कुछ फहरिस्त है मेरे पास, जैसे अब सरकार ने ये निर्देश किया है कि वहां शराब की बिक्री नहीं हो सकती, किसी भी प्रकार के नशीले पदार्थ की बिक्री वहां पर नहीं होगी, कोई मांसाहार वहां पर नहीं होगा, और इसके लिए एक निगरानी समिति भी बनाई जाएगी, उसमें jain समुदाय के लोग भी रखे जाएंगे। तो इससे आपको लगता है कि आ, आने वाले दिनों में कहीं कोई ऐसी अनहोनी ना हो, इसको एक फुल प्रूफ तरीके से जामा पहना दिया गया है?
लग रहा है। देखो, मैंने पहले भी बताया था, सरकार बहुत आध्यात्मिक और पवित्र है और ये पवित्रता यही भारत का मूलाधार है। और jain शब्द भी यही है, इंद्रियों को जीतने की कोशिश करे वो jain, चाहे वो ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो, शूद्र हो, कोई भी धर्म का उपासक हो, इस देश को या परदेश का हो। और हमारी मांगे बहुत जायज है। आज कोई मांसाहार करेगा, आज विश्व में जितनी भी बड़ी बीमारी आई है, कोरोना मांसाहार के कारण, मैड काउ डिजीज मांसाहार के कारण, इबोला मांसाहार के कारण, स्वाइन फ्लू मांसाहार के कारण, बर्ड फ्लू मांसाहार के कारण। कोविड के बाद तो चाइना ने चाइनीज वेजिटेरियन सोसाइटी की, शांघाई वेजिटेरियन सोसाइटी की स्थापना की और वहां कोरोना के डर से 52% से ज्यादा लोग मांसाहार त्याग कर चुके हैं। मैं नहीं चाहता भारत की प्रजा ये भयानक बीमारियों की चपेट में आके प्राण त्याग करके ये मूल्यवान भारत देश और मूल्यवान मनुष्य जीवन को बर्बाद करे।
जी।
और ये प्रेरणाएं केवल तीर्थों से मिलती है और तीर्थों की पवित्रता नष्ट की यानी भारतीय सभ्यता और भारतीय संस्कृति समाप्त हो गई। भारत को विश्वगुरु कहा जाता है और ये विश्वगुरु की पहचान ये हमें तीर्थ दिलाते हैं।
जी महाराज जी, मैं अपने बाकी मेहमानों के पास आपकी बात लेकर के जाता हूं। हमारे साथ हमारे दो वरिष्ठ पॉलिटिकल मेहमान भी हैं। उससे पहले एक कमेंट प्रदीप जी का मैं जरूर चाहता हूं, क्योंकि ये समझ में नहीं आ रहा होगा लोगों को अभी भी कि इस कार्य में इतनी देरी क्यों हुई, ऐसी क्या चीज अड़चन बनी हुई थी, jharkhand की सरकार की तरफ से कोई दिक्कत थी या केंद्र की सरकार की तरफ से दिक्कत थी। एक छोटा सा कदम जो आज एक चिट्ठी लिखी गई है केंद्रीय वन मंत्रालय के पर्यावरण मंत्रालय की तरफ से, और इतनी खुशी है सब जगहों पर, ये पहले क्यों नहीं हो सकता था? प्रदीप जी।
नहीं, ऐसा है कि जो अभी बात धर्मगुरु जी ने कही, पद्म सागर जी ने, मैं उनकी बात से पूरी तरह से, आप देखिए कि अगर सही बात है, तीर्थों की पवित्रता नहीं बचेगी तो ये संस्कृति नहीं बचेगी, संस्कृति नहीं बचेगी तो ये देश नहीं बचेगा। मुगलों का, का की गुलामी हमने झेली, अंग्रेजों की झेली, लेकिन अपने तीर्थ स्थलों की पवित्रता को कायम रखा। तोड़े गए मंदिर, तोड़े, तो, धर्म स्थल तोड़े गए, लेकिन उसके बावजूद ये आपने सवाल किया कि आखिर ये क्यों हुआ। मेरा मानना है कि ये कॉलोनियल हैंगओवर है, जो संस्कृति को समझता नहीं है या समझना चाहता नहीं है, जिसको तीर्थ यात्री और पर्यटक का फर्क नहीं मालूम, जिसको तीर्थ स्थान और पर्यटन स्थल का फर्क नहीं मालूम, उसके लिए ये बात उसकी समझ से बाहर है कि तीर्थ यात्री और पर्यटक कैसे एक नहीं है, तीर्थ स्थान और पर्यटन स्थल कैसे एक नहीं है। जो कोई भी व्यक्ति हो, किसी मजहब का, धर्म का, पंथ का मानने वाला, जब अपने अपने इष्ट के पास जाता है तो वो तीर्थ यात्री के रूप में जाता है। कोई कोई अगर हज के लिए जाता है तो उसको जायरीन कहते हैं, वो उसको पर्यटक, टूरिस्ट नहीं कहा जाता है। तो इसलिए जो है पर, जो भी तीर्थ स्थान है वहां जाने वाला तीर्थ यात्री है उसके बारे में उसी तरह से सोचना चाहिए और वो जो इलाका है, जो भी तीर्थ स्थान है, उसकी पवित्रता को बरकरार रखने के लिए, बनाए रखने के लिए सरकार और समाज दोनों को मिलकर काम करना चाहिए।
जी
तो ये ये जो सरकार ने फैसला किया है, देर से किया है। मेरा मानना है कि इसमें गलती दोनों की है, राज्य सरकार की भी, केंद्र सरकार की भी। ये जो जो नोटिफिकेशन जा, जारी हुआ था, गजट नोटिफिकेशन, जिसमें कहा गया था कि ये इको सेंसिटिव इलाका है, इसमें पर्यावरण पर्यावरण इसमें पर्यटन की बहुत ज्यादा संभावना है।
जी हाँ।
ये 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 उसी सोच का परिणाम है जो जो हमें अपनी संस्कृति से दूर ले जाने की कोशिश करती है। तो मुझे लगता है सरकार ने देर से ही दुरुस्त आई है और सही फैसला किया है।
देखिए, इसमें प्रदीप जी, अब चूंकि पत्र सारे और पुरानी सारी नोटिफिकेशन जो सरकारी आदेश हैं सामने आ गए, जैसा आपने कहा कि गलती लगता है दोनों तरफ से हुई है इसमें, राज्य की सरकार से भी और केंद्र की सरकार से भी। राज्य सरकार की पर्यटन नीति में भी इस तीर्थ स्थल का जिक्र करके धार्मिक पर्यटन की बड़ी संभावनाएं, अपार संभावनाएं हैं, ऐसा कहा गया। और केंद्र ने भी, वो भी राज्य सरकार की सिफारिश पर था, वो पूर्व की भी राज्य राज्य सरकार की सिफारिश पर था कि इस यहां पर पर्यटन स्थल घोषित हो, तो केंद्र ने इसको इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया। आ, मैं अपने सांसद हमारे जो साथी हैं वरिष्ठ, उनके पास में जाना चाहता हूं, क्योंकि गिरिडीह से ही सांसद हैं चंद्रप्रकाश चौधरी जी। चंद्रप्रकाश जी, समस्या का निवारण हो गया है या आपको लगता है कि अभी आ, इसमें आगे भी कुछ और करने की जरूरत है?
सबसे पहले आपको धन्यवाद, चूँकि पारसनाथ और शिखर समेत जो है हमारे लोकसभा क्षेत्र में है और कई एक बार हमको वहाँ जाने का भी अवसर मिला है। कई एक हमारे गुरु हैं, jain गुरु हैं, उन लोगों से भी मुलाकात हमेशा होती रहती है और पारसनाथ के बारे में हमेशा चर्चा होती है कि वहाँ की पवित्रता बनी रहे। वहाँ चूंकि वह धार्मिक क्षेत्र है और धर्म और आस्था का जो हमारा लगाव है, जो विचारधारा है, जो उसको हम लोगों को बनाए रखना चाहिए, उसकी पवित्रता बनाए रखना चाहिए। वो भी धर्म है, चाहे हिंदू है, मुस्लिम है या जो भी सिख ईसाई, सभी लोगों का धार्मिक स्थल है, जो उसका पवित्रता है वो बना रहना चाहिए। तो चूंकि टूरिज्म पर्यटक क्षेत्र में जो उसको विकसित करने का बात कहा गया था, उसमें कहीं ना कहीं तालमेल की कमी रही या समाज के द्वारा या जो बात रखी गई है जो आज पहले अच्छे ढंग से नहीं रख पाया था, इसलिए राज्य सरकार से भी गलती हुई है। और जो केंद्र सरकार जो आज अपना अध्यादेश जारी किया है, काफी स्वागत योग्य है। और हम तो कहेंगे कि जो केंद्र सरकार से जिसमें कमेटी बनेगी, जिसमें jain समाज के भी लोग रहेंगे, कुछ वहाँ वहाँ के जनप्रतिनिधि को भी इस पर जोड़ना चाहिए, चाहे सांसद हो या।
वर्तमान सांसद या वर्तमान विधायक हो उनको भी रखना चाहिए, ताकि उस पर हम लोग हमेशा नजर रखें और जो भी परिस्थिति आती है, कभी-कभी कई चीजें आती है, उसको हम लोग बैठकर दूर कर सकें।
जी नहीं, अच्छा सुझाव है आपका चंद्रप्रकाश जी, बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। महुआ मांझी जी, आ, आ, ये इससे आप देख ही रही हैं कि बाकी जितने हमारे मेहमान हैं, खास तौर पर जैन समुदाय से जो आप आ, आते हैं, कितने प्रसन्न हैं आ, इसको लेकर के। लेकिन हमने ये देखा राज्य की सरकार बार बार केंद्र से कह रही थी कि हम कुछ नहीं कर सकते, आप करिए, और केंद्र की तरफ से चिट्ठी लिखी जा रही थी दिसंबर के महीने में राज्य सरकार को कि भाई आप हमको सिफारिश भेजिए। तो ये नहीं समझ में आ रहा था कि आखिर इसे पहल कौन करेगा। चलिए पहल केंद्र की तरफ से हो गई, लेकिन वही सवाल है क्या पहले नहीं हो सकता था?
देखिए, आज आपने देखा होगा कि माननीय मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन जी ने अ, पत्र लिखा है, ऐसा नहीं है कि नहीं अ, भेजा है और उसमें उन्होंने यह उनसे अ, कहा है कि उन्होंने केंद्र सरकार की ओर से 2 सितंबर 2019 को जो जा, जारी अधिसूचना थी अ, उसे बदलने को का आग्रह किया है। आपको पता ही होगा कि ये जो अ, पर्यटन स्थल को घोषित करने की बात पहली बार भाजपा सरकार ने 2019 में की थी, केंद्र से इसकी सिफारिश की थी और ये 26 फरवरी 2019 का डेट इसमें लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं इस गैजेट में ये है।
नहीं नहीं, आप ठीक कह रही, ठीक है।
उसके बाद हाँ, उसके बाद केंद्र सरकार अ, ने एक और भेजा था जो कि दो अग, अ, 2 अगस्त 2019 का है ये। और ये वर्तमान में अभी मेरे पास एक पत्र है जिसमें हमारे राज्य सरकार द्वारा अ, पारसनाथ में मांस मदिरा के विक्रय पर और उसके उपभोग पर रोक है। ये देखिए उपायुक्त को लिखा गया चिट्ठी है सरकार के सचिव द्वारा। तो राज्य सरकार जो वर्तमान सरकार है, झारखंड मुक्ति मोर्चा और महागठबंधन की सरकार, इस सरकार की तरफ से उस तरह की कोई गलती ऐसी हुई नहीं जैसा कि प्रोजेक्ट किया जा रहा है।
नहीं, मैं भी, क्योंकि महुआ जी मैंने एक पत्र देखा अभी महाराज जी के पास ही था वो पत्र जिसमें आपकी पर्यटन नीति का जिक्र किया गया था।
यहाँ म-, हमारे मा-, हमारे jain, हमारे jain, अ, बंधुओं के प्रति नहीं, नहीं, सम्मान, बहुत सारा सम्मान है यहाँ पर और सब लोग यहाँ बहुत प्रेम से मिलजुल कर रहते हैं, क्योंकि पारसनाथ की पहाड़ियां और Shri Sammed Shikharji आज से नहीं है, ये सैकड़ों साल से हैं।
मैं आप
और यहाँ पर हमारे अत्यंत सम्मानित जो जैन तीर्थंकर हुए 24 में से 20 वहां आए, कभी उनको किसी को कोई यहाँ परेशानी नहीं हुई, सभी लोगों ने उनका बड़ा सम्मान किया, आदर किया।
जी।
वर्तमान में अगर कोई परेशानी आई है तो इसको लेकर माननीय मुख्यमंत्री जी गंभीर हैं, इन्होंने आदेश दे दिया है। इन्होंने केंद्र सरकार के हमारे जो मंत्री हैं माननीय भूपेंद्र यादव जी को पत्र भी लिखा है, आप उनका ट्वीट भी देख सकते हैं, मैं ट्वीट दिखाती हूँ हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का, उन्होंने उनसे रिक्वेस्ट किया है।
नहीं नहीं, उनका पत्र है, मैंने पत्र पढ़ा, वो तो एक खबर आई नहीं तो वो पत्र हम वो पत्र पूरा दिखाते हैं।
जी, जी। तो के, राज्य की तरफ से कहीं कोई परेशानी नहीं है।
आप मैं मैं आपकी आप जो कह रही हैं उसमें कोई त्रुटि नहीं निकाल रहा हूं, मैं केवल जो बात अभी प्रदीप जी कह रहे थे उसको मैं आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं कि हम लोग पर्यटक और तीर्थयात्री के बीच का फर्क करते हैं या नहीं करते हैं।
जी, जी। हाँ जी।
आपने ठीक बताया, पिछली सरकार में जब रघुबर दास मुख्यमंत्री थे तब ऐसी बात हुई थी, उसके बाद ही केंद्र ने गजट निकाल करके बताया कि इको सेंसिटिव जोन घोषित किया, जिसको आज उन्होंने वापस लिया है।
जी।
लेकिन आपकी सरकार की भी पर्यटन नीति जो 2021 की है, मैं उसको कोट कर रहा हूं, जैसे उसमें ही लिखा है कि धार्मिक दृष्टिकोण से राज्य के प्रमुख धार्मिक पर्यटन स्थल बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर, पारसनाथ मंदिर, मां भद्रकाली मंदिर, रजरप्पा मां छिन्नमस्तिका मंदिर, कौलेश्वरी मंदिर, बासुकीनाथ धाम, राज्य में धार्मिक पर्यटन की संभावना बढ़ाते हैं। तो वो उनका एक कहना था कि धार्मिक और पर्यटन ये एक साथ नहीं होने चाहिए कभी भी, ये धार्मिक पर्यटन शब्द ही गलत है। इस पर आगे बात हम करते हैं। jain साहब बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं। संजय जी, संजय जी जो हैं इसके बारे में अब तक पूरी जो है जानकारी ले चुके होंगे। संजय जी, मुझे ये बताइए कि कोई मांग शेष है?
हेलो जी, हेलो
जी, मेरी आवाज अगर आप तक पहुंच रही है तो आप मुझे सुन पा रहे हैं?
हेलो, हाँ बोलिए।
मैं आपसे पूछ रहा था कि क्या कोई मांग शेष है अभी?
हाँ जी, हाँ जी बोलिए। नहीं नहीं, देखिए, जिस प्रकार से विस्तृत रूप से हमारे मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट ने जो लेटर जारी किया है, एक्चुअली जो, जो हमारी मांग थी को सेंसिटिव जोन में जो नॉन रिलीजियस एक्टिविटीज आपने लिखी थी उसको तो उन्होंने स्टे किया ही है, साथ साथ उन्होंने इसको विस्तृत रूप से पैरा नंबर तीन में उसको विस्तृत रूप से लिखा है। जो मेन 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 बात थी कि ट्रैकिंग और कैंपेनिंग नहीं हो सकती, और छोटी छोटी बातों को जो लिखा गया है विस्तृत रूप से वो बहुत प्रशंसनीय है, और जो हमारे सकल jain समाज की चिंता का विषय था।
कैंपिंग।
और जो हमारे माननीय jharkhand के मुख्यमंत्री जी हैं उनका भी ट्वीट मुझे तीन बजे प्राप्त हुआ था। आपने भी अपने जो पत्र है उसमें भी इसी एक तरह से सरकार को ऑथराइज किया था कि भाई आप इस गजट नोटिफिकेशन में जो भी चाहे आप कर सकते हैं, और उन्होंने भी वही जो हमारी मांगे हैं, जो चाहे हमारी केंद्र सरकार से मांग हो चाहे हमारी jharkhand सरकार से मांग हो, और सबसे बड़ी बात है कि उन्होंने अपने ट्वीट से, ट्वीट हैंडल से इसको ट्वीट किया है और अपने लेटर हेड पर किया है। तो <clears throat> मुझे आशा है कि जिस प्रकार से जो भी वहाँ पर देखिए, चाहे हमारी jharkhand सरकार हो चाहे हमारी केंद्र सरकार हो, jain धर्म के हमारे सर्वोच्च तीर्थ को आ, उसको पवित्र रखना चाहती है, एक ही मंशा है। तो निश्चित रूप से जिस प्रकार से डायरेक्शंस हैं, एक, एक लेटर है, और उसके बाद जिस प्रकार से jharkhand सरकार ने अपना एक पत्र जारी किया है, तो हमारी आशंकाओं को कहीं ना कहीं दूर करता है। लेकिन मैं इसी निवेदन को अब हाथ जोड़कर अपनी jharkhand सरकार से विनती करूंगा, क्योंकि जिस प्रकार से वहाँ पर ट्रैकिंग जो अब फर्दर, क्योंकि ये अब बहुत बड़ा कार्य है jharkhand सरकार के पास भी आ जाता है कि उसकी पवित्रता को बनाए रखने के लिए वहाँ पर आपको व्यवस्थाएं कुछ थोड़ी सी देनी होंगी। वहाँ पर कुछ तो लेटर है जारी भी कर दिए गए हैं कि मांस मदिरा का बिक्री ऑलरेडी बीस तारीख में मेरे को मिला था, लेकिन जिस प्रकार से वहाँ पर लोग ट्रैकिंग के लिए जाते हैं, बीड़ी सिगरेट या जो अलेंगदो ट्रैक थोड़ा सा अतिक्रमण हो चुका है, मैं निवेदन करूंगा अपनी jharkhand सरकार से कि अगर वो संज्ञान लें, पहाड़ पर कोई भी जा सकता है, लेकिन वो पर्वतारोहण या घूमने या अश्लीलता जिस प्रकार से पंद्रह जनवरी को किया गया, हम सभी का स्वागत करते हैं, हमारा तीर्थ राज है, लेकिन वो उसी, उसी प्रोटोकॉल में आए जैसे वो कहीं वैष्णो देवी जाते हैं, अमरनाथ जाते हैं या गुरुद्वारा जाते हैं।
राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने अपनी अपनी एक बात को रखा है कि हाँ हम jain समाज के साथ खड़े हैं, लेकिन वो इम्प्लीमेंट हो, इसी यही हम निवेदन करना चाहेंगे अपनी राज्य सरकार
जी, ये बहुत बड़ी बात है जो आपने कहा कि ये ये सारे निर्देश हैं और जो jharkhand की सरकार ने कहा है वो आश्वासन है कि ऐसे ऐसा किया जाएगा और ये जो आपकी मांग है उसके अनुसार ही होगा।
जी।
उनका क्या महुआ जी, उनका कहना ये है jain साहब का कि ये एक्शन में नजर आए, ये बहुत जरूरी है और इसको इसको इंप्लीमेंट जो है वो वो
जी जी।
आ रही है आवाज?
jharkhand की सरकार ही कर सकती है। तो Kurukshetra के आज के कार्यक्रम की शुरुआत में ही अच्छी खबर आई, वो ये कि Shri Sammed Shikharji के पूरे पर्वतीय इलाके को अब पूरी तरीके से प्रोटेक्शन मिलेगी। जहां जो मांगे थी राज्य सरकार की, माफ कीजिएगा jain समुदाय की, कि वहां पर ये सुनिश्चित किया जाए किसी प्रकार की मांस मदिरा का कोई सेवन ना करे या उसको कोई पिकनिक स्पॉट ना बना ले, वहां कोई होटल इंडस्ट्री ना खड़ी हो जाए। जैसा कि आशंकाएं जताई जा रही थी कि अगर वो एक पर्यटन स्थल घोषित हो जाएगा तो वहां पर अनेक प्रकार के क्रियाकलाप शुरू हो जाएंगे। उसको लेकर के केंद्रीय वन मंत्रालय, पर्यावरण मंत्रालय ने राज्य सरकार को चिट्ठी लिखकर निर्देश दिए हैं कि वहां सुनिश्चित करें कि ये सब इन चीजों का सख्ती से पालन हो। मेहमान हमारे साथ जो हैं वो लगातार बने हुए हैं। महाराज जी मेरे साथ स्टूडियो में हैं, युवक भूषण जी। महाराज जी, एक मांग आप लोगों की यह भी थी कि Shri Sammed Shikharji को तीर्थ क्षेत्र का दर्जा दिया जाए, जैसा कई और इलाकों में दिया गया, जैसे यहां पर श्री कृष्ण जन्मभूमि को मिला हुआ है मथुरा के अंदर, वो अभी भी आप चाहते हैं कि हो।
जी जी बिल्कुल। देखिए, हर एक धर्म में उनके लिए पाप धोने का एक मुख्य स्थान होता है। जैसे इस्लाम धर्म में मक्का मदीना है, हिंदू धर्म में अयोध्या है, काशी है, महाकाल उज्जैन है, केदारनाथ है, अमरनाथ है। ठीक वैसे ही समग्र jain समाज का एकमात्र जो आस्था का महत्वपूर्ण तीर्थ है वो jharkhand में स्थित है Shri Sammed Shikharji, जहां से 20 तीर्थंकर मोक्ष गए हैं और जो 23वें तीर्थंकर श्री पार्श्वनाथ भगवान की मोक्ष भूमि है और सबसे ज्यादा लोग जो वंदना करने के लिए आते हैं संपूर्ण विश्व से। तो सम्मेद शिखर के संदर्भ में ऐसा कहा गया है कि सम्मेद शिखर सिद्ध क्षेत्र की तीर्थ क्षेत्र की जो वंदना कर लेता है वो नरक गति में और तिर्यंच गति में नहीं जाता। ये धार्मिक आख्यान है। सरकार ने जो मांगे स्वीकार की हैं हम उनका स्वागत करते हैं और सरकार के इस अध्यादेश के लिए हम उनका अभिनंदन भी करते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उसे पवित्रतम jain तीर्थ घोषित किया जाए ताकि वहां पर भविष्य में कोई भी अपवित्र गतिविधि ना हो। और साथ ही साथ जो केंद्र सरकार ने जो बात कही है, क्योंकि तीर्थ का मतलब ही है जहां से तिरा जाए, जो तिरने का स्थान है वो तीर्थ है। आप समझें कि तीर्थ स्थान और पर्यटन क्षेत्र, इन दोनों में जो मुख्य अंतर क्या है? मुख्य अंतर यह है, तीर्थों पर घूमने नहीं जाते, तीर्थों की वंदना करने जाते हैं, तीर्थों की यात्रा करने जाते हैं और पर्यटन क्षेत्रों में घूमने जाते हैं। तो खास करके एक जैसे घर होता है तो घर में रूम अलग होता है, वॉशरूम अलग होता है, एक पूजा का स्थान भी होता है। ऐसे ही मैं चाहता हूं कि भारत की वसुंधरा पर जो सम्मेद शिखर सिद्ध क्षेत्र है, घूमने के स्थान बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन जो सम्मेद शिखर क्षेत्र है वो एक तरह से घर का वो पूजा का कमरा है जहां पर आप जूते चप्पल पहन के नहीं जाना चाहते हैं।
जी नहीं, मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि अब इस अब इस आदेश के अंतर्गत जितनी तमाम गतिविधियों पर निषेध लगा दिया गया है, मांस, मदिरा, कैंपिंग, ट्रैकिंग, ये सब कुछ वहां पर नहीं होगा, तो इसके बाद भी तीर्थ क्षेत्र घोषित हो जाएगा, तो और क्या ऐसा है जो आप चाह रहे हैं कि मिल जाएगा?
जी। तीर्थ क्षेत्र घोषित होने के पश्चात वहां पर जो है असामाजिक गतिविधियां नहीं होंगी जो पिछले वर्षों में हमने वहां पर देखी हैं, क्योंकि ये सारी चीजें नहीं होंगी, स्वीकार्य है। लेकिन इसके अलावा खास करके गैर सामाजिक तत्व भी वहां जाते हैं और वहां जाकर के वो असामाजिक गतिविधियां करते हैं जो स्वीकार्य नहीं है। पिछले वर्ष 15 जनवरी को मकर संक्रांति के पर्व पर हजारों की संख्या में लोग वहां चढ़े और वहां जाकर के तमाम तरह की गलत गतिविधियां हुई। हम राज्य सरकार से निवेदन करते हैं कि जो अध्यादेश जारी किया है केंद्र सरकार ने, उसका पालन किया जाए। साथ ही साथ सम्मेद शिखर यात्रा के जो मुख्य द्वार पर सीसीटीवी कैमरे लगे हों, वहां पर जाने से पहले पूरी जांच हो और जांच होने के पश्चात ही वहां से प्रवेश दिया जाए। जैसे कि वैष्णो देवी में होता है, हर यात्री का पूरा पंजीकरण होता है, कौन है, कहां से आया है। ऐसे ही सम्मेद शिखर के यात्रा पर जाने से पहले प्रत्येक यात्री का पंजीकरण होना चाहिए, कौन है, कहां से आया है, और उसकी पूरी जांच होनी चाहिए। और सम्मेद शिखर की यात्रा मार्ग पर जगह जगह पूरी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम होने चाहिए। हमारे सरकार से यही निवेदन है।
ठीक, हमारे साथ नए पद्म सागर जी महाराज भी। महाराज जी, आपको भी लगता है कि अभी तीर्थ क्षेत्र घोषित किया जाना बाकी है और ये होना चाहिए?
हंड्रेड परसेंट ये बहुत स्वागत योग्य कदम था और उसकी हम बहुत खुशी से सराहना करते हैं। परंतु जब तीर्थ शब्द सरकार के द्वारा जुड़ जाता है तो वो लॉ एंड ऑर्डर के अंतर्गत आ जाता है और सभी लोगों को उसका पालन करना पड़ता है, चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी धर्मावलंबी हो। और तीर्थ ये भारतीय संस्कृति का मूलभूत शब्द है, तो ये पवित्र तीर्थ jain क्षेत्र घोषित हो, ये हम सभी की भावना है और हमें विश्वास है सरकार अवश्य इसको करेगी ही और इसका अनुपालन बहुत अच्छे से होगा। तो ये धार्मिक क्षेत्र है, इसको पर्यावरण की जगह पवित्र jain तीर्थ क्षेत्र घोषित करने से भविष्य में कोई भी असामाजिक गतिविधियां, कोई भी प्रकार के दूसरे विवाद ये तीर्थों पर कभी नहीं हो पाएंगे।
एक इस पर मैं क्लैरिटी jain साहब से ले लेता हूं, संजय जी से। jain जी, ये भी आपकी मांगों में शामिल था, तो ये मांग किससे है? ये राज्य की सरकार से मांग है या केंद्र से मांग है?
देखिए, केंद्र सरकार ने अपने स्तर पर इसको आप देखेंगे पैरा नंबर दो में साफ तौर पर लिख दिया है, लेकिन अगर राज्य स्तर पर जैसे अगर उन्होंने भी माना है कि धार्मिक क्षेत्र है, लेकिन एक नोटिफिकेशन अलग से भी अगर आ जाए तो जिस प्रकार से हमारे परम पूज्य मुनिश्री ने भी और क्षुल्लक जी ने भी कहा अगर धार्मिक क्षेत्र के रूप में भी आ जाए, जिस प्रकार से चर्चा हुई है, गजट नोटिफिकेशन आते हैं, तो और भी ज़्यादा हम चाहेंगे कि बहुत अच्छा रहेगा। हालांकि जितनी भी गतिविधियां हमारे केंद्र सरकार ने इसके अंदर लिखी हैं, जो गैर धार्मिक गतिविधियां हैं, उन पर तो रोक लगाई दी गई है, लेकिन एक गजट अगर एक इसको गजट के रूप में ले आए, एक लेटर के रूप में ले आए, तो और अच्छा रहेगा हमारे तीर्थराज के लिए।
ठीक, मैं महुआ जी महुआ जी के पास आपकी बात लेकर के जाता हूं।
और अब जैसे परम पूज्य क्षुल्लक जी ने भी मांग की है कि।
महुआ जी, दो बातें हुई थी। एक तो अभी जो हम बात कर रहे हैं कि तीर्थ क्षेत्र का दर्जा अगर मिल जाए इस पूरे इलाके को, पवित्र धाम को, और दूसरे कि ये सारे नियम कड़ाई से लागू हों, ये सुनिश्चित करना काम राज्य की सरकार का है।
जी। जी। अ, देखिए सबसे पहली बात कि यहाँ हमारी जो अ, सरकार है वो हर जाति और धर्म की भावना का सम्मान करती है और अगर इस तरह की बात आई है, इससे जनभावना आहत हो रही है, तो निश्चित रूप से राज्य सरकार इसमें अ, आपके साथ है और केंद्र के आदेश अ, केंद्र का आदेश आएगा ही। माननीय मुख्यमंत्री जी ने वहाँ पत्र आग्रह क- प- आग्रह किया है, पत्र भेजा है और वहाँ से जैसे ही वहाँ से कोई रिप्लाई आएगा और राज्य सरकार इसमें पूरी तरह से लगी हुई है और बहुत जल्द ही मुझे लगता है ये सारी कार्रवाई पूरी कर ली जाएगी।
जी
इसलिए चिंता का कोई विषय नहीं होना चाहिए क्योंकि इससे पहले ही वहाँ आदेश जा चुका है उपायुक्त महोदय के पास, वो उसका ख्याल रख ही रहे हैं। और एक आप लोगों के अभी आप लोगों ने जिस तरह से कहा कि एक पुख्ता अ, उम, कुछ ऐसा होना चाहिए ताकि आगे भी ये कायम रहे, उस पर भी राज्य सरकार गंभीर है और बहुत जल्द वो अ, कोई अधिसूचना भी जारी करेगी निश्चित रूप से।
जी जी बिल्कुल, ये अगर ऐसा होगा और ये एक अंतिम मांग है, ये मानी जाएगी जैन समुदाय की, तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा संदेश इससे जाएगा। प्रदीप जी, और जैन समुदाय की हमारे देश में हम क्या बात करें, अभी मैं तो किन्हीं महाराज जी को ही सुन रहा था कि, कि दूध में मिश्री की तरह जैसे घुल जाते हैं, ऐसे जैन समुदाय है। आबादी में आधा परसेंट से भी कम है, लेकिन योगदान देश के लिए कितना है, और उनको अपनी मांगों को लेकर के आगे आना पड़ा। माइनॉरिटी में भी माइन्यूटेस्ट माइनॉरिटी है।
बिल्कुल ठीक बात कह रहे हैं सौरभ जी। देखिए, जैन समाज जो है वो सबसे शांतिप्रिय समाज में से एक, और समाज के प्रति जितना संवेदनशील है, बहुत कम समाज के लोग होंगे जो इस तरह से अपना आचार व्यवहार रखते हो। किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना, सबकी भलाई के लिए सोचना। उनके संतों को अगर सड़क पर उतरना पड़ा तो ये सरकारों को और राजनेताओं को सोचना चाहिए, ये गंभीर विषय है, ऐसा क्यों हुआ, किन वजहों से हुआ। ये मैं फिर वही उसी बात पर लौट कर आऊंगा कि ये हो रहा है मानसिकता के कारण, जो मानसिकता मनोरंजन और पूजा में फर्क नहीं करती।
पर्यटन स्थल मनोरंजन के लिए है, परिवार के साथ जाते हैं आप, खुशी मनाते हैं, कोई बुराई नहीं है उसमें, होना चाहिए, पर्यटन स्थल और बढ़ने चाहिए, उनका विकास होना चाहिए। लेकिन तीर्थ स्थल जो है वो पूजा, ध्यान और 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 आपकी आस्था का केंद्र है।
नहीं प्रदीप जी, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन जैसे मैंने तो अभी आपके सामने 2021 की jharkhand सरकार की पर्यटन नीति पढ़ करके सुनाई, और ये केवल jharkhand के विषय में, मैं ऐसा भी नहीं कहना चाहता, और और सरकारें भी ऐसे ही करती है।
वहां पर मनोरंजन
धार्मिक पर्यटन हमारे यहां पर एक नया शब्द गढ़ दिया गया है।
बिल्कुल गलत है, ये वही कह रहा हूं, ये ये गलत सोच का नतीजा है जो धर्म को पर्यटन से जोड़कर देखती है। हजारों साल से हमारे यहाँ तीर्थ स्थानों पर जो लोग जाते रहे हैं वो तीर्थ यात्री ही कहलाते रहे हैं, वो कभी पर्यटक नहीं थे और पर्यटन के उद्देश्य से जाते भी नहीं है। जो जो लोग जाते हैं उनकी उस स्थान में आस्था है इसलिए जाते हैं। उन उनको लगता है यहाँ यहाँ जाने से हमारे जो अभी मुनिश्री कह रहे थे कि पाप कटते हैं या मोक्ष मिलता है, ये सब धारणाएं जो हैं उनकी वजह से जाते हैं, वो वहां मनोरंजन के लिए नहीं जाते हैं। तो सरकारों को ये सोचना चाहिए कि ये जो मैकाले की शिक्षा का असर अभी तक चला आ रहा है उसमें बदलाव होना चाहिए, उसमें परिवर्तन आना चाहिए। तीर्थ स्थान को आप इस तरह से पर्यटन स्थल बनाने की कोशिश बंद कर दीजिए।
शायद सरकारें ये सोचती हैं प्रदीप जी, अगर उनकी इंटेंशन अच्छी है कि अगर मान लें हम धार्मिक पर्यटन नाम से बात को किसी क्षेत्र को आगे बढ़ाते हैं तो एक तो लोगों का ध्यान आकृष्ट हम ज्यादा कर पाएंगे, दूसरा यहां पर और छोटे मोटे रोजगार जो हैं वो और पनपेंगे, तो मतलब एक, एक आर्थिक गतिविधि का केंद्र भी वो बनेगा।
नहीं, मुझे नहीं लगता। आप देखिए, सबसे ज्यादा लोग अगर कहीं आते हैं तो वो है जब भी कुंभ लगता है, कोई सरकार उनको बुलाती नहीं, कोई सरकारी गतिविधि नहीं होती है, सुरक्षा इंतजाम और जो है लोगों की सुविधा के इंतजाम के अलावा और कुछ नहीं होता है, कोई घटना दुर्घटना नहीं होती है, आर्थिक गतिविधि आर्थिक गतिविधियां भी बढ़ती हैं। तो तीर्थ में आस्था जहां होगी वहां फिर ये ये चीजें अगर आप लाने की कोशिश करेंगे कि यहाँ यहाँ पर ये दुकान चलने लगे, जिनको जिस चीज की जरूरत होगी वो सामान खरीदेंगे और उसके दुकानदार आ जाएंगे। आप पूरे आप कुंभ के मेले में आप देखिए जो दुकानें लगती हैं लोगों की जरूरत के हिसाब से लगती है। तो इसलिए तीर्थ स्थान जहां भी है वहां वहां की जरूरत, वहां की परिस्थिति के अनुसार ही उसका विकास होना चाहिए। वहां केवल कमर्शियल अगर आपका जो है ध्यान होगा तो कॉमर्स को मतलब अर्थ को वहां पर छोड़ देना चाहिए। मोक्ष का स्थान है, अर्थ को छोड़कर जाना चाहिए वहां, सांसारिकता को छोड़कर जाते हैं लोग, वहां पर आप जो है अर्थ खोज रहे हैं।
जी बिल्कुल जी, वहां संसार ना बसाएं। जी ठीक, मैं आपकी बात और हमारी सांसद जी हमारे साथ हैं उनकी बात बाकी मेहमानों के पास ले जाऊं। एक अंतिम उनके कमेंट लेने का वक्त है, कुछ कहना चाह रहे हैं जी संजय जैन जी, बोलिए।
देखिए, बिल्कुल आपने बहुत अच्छा प्रश्न उठाया है, धार्मिक पर्यटन। मैं निवेदन करूंगा कि पर्यटन शब्द और धार्मिक शब्द कभी एक साथ हो ही नहीं सकते, क्योंकि दोनों की मानसिकता अलग होती है। पर्यटन के नाम पर आदमी पर्वतारोहण ट्रैकिंग पे आता है। जिस प्रकार से इस, हमारे जो केंद्रीय वन मंत्रालय द्वारा भी जारी के ये लेटर है, उसमें साफ तौर पर लिखा है कि ट्रैकिंग, कैंपिंग और इसके अलावा इको सेंसिटिव जोन में भी जो टूरिज्म और इको टूरिज्म जो शब्द है उसको निषेध किया गया है विशेष रूप से, क्योंकि ये केंद्रीय सरकार का लेटर है। तो मैं निश्चित रूप से जो हमारी वहाँ पर इको टूरिज्म के लिए पॉलिसी लाई गई थी वो भी निष्क्रिय हो जाती है। बिल्कुल आपका बहुत अच्छा सवाल है और मैं अंतिम मैं धन्यवाद देना चाहूँगा IndiaTV को, आपने जो है हमारे पूरे इस आंदोलन को, पूरी इस मांग को केंद्र सरकार और राज्य सरकार तक पहुंचाया और सभी का मैं धन्यवाद देता हूं।
जी
सभी को जय जिनेन्द्र।
नहीं jain साहब, आपके समुदाय की बात नहीं है, पूरे देश की बात थी, पूरे देश की आवाज आप लोगों के साथ थी और आपकी मांगों में कुछ भी अनुचित नहीं था, बिल्कुल जायज मांगी थी, इसीलिए इतना समर्थन देश भर से आप लोगों को मिला है।
जी
और इसमें तो मुझे तो ये भी बात, महुआ जी यहाँ पर है, लेकिन फिर भी मैं कहूँ थोड़ा लाइटर when में, हमारे यहाँ हर मुद्दे पर जो है छीटाकशी हो जाती है, राजनीति में पार्टियां एक दूसरे के ऊपर तोहमत लगा देती हैं। ये एक ऐसा विषय था जिसमें किसी भी पार्टी ने किसी दूसरे के ऊपर कोई ऐसा कोई बहुत बड़ा आरोप नहीं लगाया। थोड़ी बहुत कोशिश हुई है, लेकिन फिर भी वो सब कुछ मर्यादा के अंदर ही रहा।
निश्चित, बिल्कुल। नहीं नहीं नहीं, बहुत अच्छा।
इसके लिए हमको अपने रा, हमारे राजनेताओं का भी धन्यवाद करना चाहिए।
जी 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 जी
जाते जाते हमारे दो मुनिश्री अगर कुछ कहना चाहते हैं, योग गुरु जी आप
निश्चित रूप से मैं jharkhand,
देखिए,
अगर कहना चाहते हैं, योग भूषण जी,
मैं jharkhand सरकार से प्रतिनिधियों से भी धन्यवाद देता हूँ।
जी योग भूषण
तीर्थ की जो परिभाषा है वो है अन्य क्षेत्रे कृतम पापम धर्म क्षेत्रे विनश्यति, धर्म क्षेत्रे कृतम पापम वज्रलेपो भविष्यति। संसार में किया गया पाप आप धर्म तीर्थ पे जाके नष्ट करते हैं, अगर किसी धर्म तीर्थ पे जाके पाप करोगे तो उसे कहां जाके नष्ट करोगे? तो इसलिए जो धार्मिक पर्यटन की जो बात है, पर्यटन क्षेत्र एक तरीके से मनोरंजन का स्थान है और धर्म तीर्थ क्षेत्र मनोमंजन का स्थान है, जहां आपकी आत्मा पवित्र होती है, जहां ध्यान साधना के द्वारा आप अपने जीवन को पवित्र बनाते हैं।
भैया अभी कर रहा हूँ, लाइव में हूँ।
इसलिए पुनः सरकार से हम यही निवेदन कर रहे हैं कि जो मांगे स्वीकार की उसके लिए बहुत बहुत अभिवादन, अभिनंदन।
जी
साथ ही साथ अब बस एक और मांग है कि आप सम्मेद शिखर को, जो कि jain समाज की आस्था का हिमालय है, उसे आप पवित्रतम jain तीर्थ घोषित करके समग्र jain समाज का अभिवादन करें, सम्मान करें।
जी नए पद्म सागर जी महाराज, मैं इस पूरे विवाद में एक अच्छी चीज ये देख पा रहा हूं कि बहुत सारे लोगों को, मैं तो कहता हूं ज्यादातर लोगों को नहीं पता होगा jain समाज के बाहर कि श्री सम्मेद शिखर जी क्या है, उनको नहीं पता होगा कि पालीताना के अंदर क्या है। लेकिन इस पूरे पिछले दस दिनों के पूरे प्रकरण में कम से कम इन दो इतने श्रेष्ठ हमारे धार्मिक स्थलों के बारे में जान पाए, लोगों की रुचि बढ़ी होगी।
तो अब आज जाते जाते आप कुछ अगर कुछ कहना चाहें अगर आप लोगों से।
बिल्कुल सही है, लोगों की बहुत आध्यात्मिक रुचि बढ़ी है,
जी।
बहुत खुशी और बहुत आनंद है। भारत तो ये धर्मों का देश है और ये भारत के अंदर हर भारतीय जो भारत में जन्म लेता है वो सबसे ज्यादा सौभाग्यशाली है। या अनेकता में भी एकता है, सब भाईचारे से आगे बढ़ते हैं, सब प्रेम और मैत्री के साथ आगे बढ़ते हैं, क्योंकि भारतीय संस्कृति, भारतीय परंपरा वो आत्मा, कर्म, पुनर्जन्म और मोक्ष के अंदर विश्वास करती है और आत्मा को परमात्मा बनाने का, जीव को शिव बनाने का पवित्र अवसर ये हमें तीर्थ प्रदान करते हैं। और सभी आत्माएं ऐसे पवित्र तीर्थों पर जाकर के निष्पाप बने, सद्गति की परम गति की भोक्ता बने और सभी आत्मा परमात्मा बने।
जी बिल्कुल,
यही हमारी परमात्मा के श्री चरणों में समग्र भारत और विश्व के लोगों के लिए पवित्र प्रार्थना।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका महाराज जी, योग भूषण जी आपका बहुत धन्यवाद, संजय जैन जी हमारी सांसद हमारे साथ थी, महुआ मांझी जी बहुत धन्यवाद आपका, और प्रदीप जी आपका, क्योंकि आज आपने जो विषय छेड़ा है मुझे लगता है कि इस पर आगे भी चर्चा होनी चाहिए और दूर तक ये जाएगा। बहुत शुक्रिया आपका भी जुड़ने का भी हमारे साथ।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।